दोस्तों एक बार फिर स्वागत है अपने YouTube channel Dr Mani में। दोस्तों आज हम आपको dexorange capsule के बारे में बताने जा रहे हैं कि इस dexorange capsule का प्रयोग हमें कब, क्यों, कैसे करना चाहिए, क्या इस कैप्सूल का कोई साइड इफेक्ट है कि नहीं है और इस कैप्सूल को हम कौन कौन सी बीमारियों में प्रयोग कर सकते हैं और यह किस कंपनी द्वारा बनाया गया, इसका प्राइस क्या है। तो दोस्तों अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन वाला बटन दबा करके चैनल को सब्सक्राइब, फॉलो, शेयर करते रहें ताकि आपके बीच में और भी अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहें। जिन लोगों के शरीर में बहुत ज़्यादा ब्लड की कमी हो जाती है, आयरन की कमी हो जाती है, फोलिक एसिड की कमी हो, हो जाती है, इसके साथ जिन लोगों को थोड़ा सा भी भूख नहीं लगता है या बहुत ज़्यादा कमजोरी बनी रहती है, थकान आलस बना रहता है, इसके साथ साथ कमजोरी की वजह से उनको चक्कर आने लगता है, या जो महिलाएं प्रेगनेंसी में रहती हैं उनको ब्लड की या आयरन की, फोलिक एसिड की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है, उतने समय इस कैप्सूल का प्रयोग किया जाता है। या जो महिलाएं ब्रेस्ट फीडिंग करा रही हैं, अपने बच्चे को दूध पिला रहे हैं, उतने समय भी उनको बहुत ज़्यादा विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है, आयरन की कमी हो जाती है, तो उतने समय इस कैप्सूल को डॉक्टर आपको खाने की सलाह देते हैं। दोस्तों यह dexorange capsule जो है यह आपके सेहत को बनाता ही बनाता है, साथ में साथ में अगर आपके शरीर में बहुत ज़्यादा ब्लड की कमी हो गई है, चाहे वह सर्जरी की वजह से कमी हो गई है या आपको कहीं चोट लग गया तो उस वजह से आपको बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस हो गया है, या किसी भी वजह से अगर आपको ब्लड की कमी हो गई तो उतने समय इस कैप्सूल का प्रयोग किया जाता है। जिन लोगों का शरीर कभी डेवलप नहीं करता है, वह बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस करते हैं, उनका शरीर दुबला पतला बना रहता है, वह अपना वेट गेन नहीं कर पाते हैं, तो उतने समय इस dexorange capsule का प्रयोग करके वो अपने शरीर को गेन कर सकते हैं और मोटा और तगड़ा बन सकते हैं। दोस्तों चलिए जानते हैं कि इस कैप्सूल का खाने का सही तरीका क्या है। दोस्तों इस कैप्सूल को आप खाना खाने के बाद एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल शाम को आप दिन में दो बार प्रयोग कर सकते हैं, या डॉक्टर जिस तरह आपको खाने की सलाह दे रहे हैं उस तरह ही इस कैप्सूल का प्रयोग आप कर सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर आपको जो भी दवा खाने की सलाह देते हैं वो आपका कंडीशन, वेट और एज देख करके खाने की सलाह दे सकते हैं। दोस्तों चलिए जानते हैं इस कैप्सूल में कौन कौन सा इंग्रेडिएंट मिलाया गया जो हमारे शरीर को इतने सारे फायदे देते हैं। दोस्तों इस कैप्सूल में चार तरह का इंग्रेडिएंट मिला करके कैप्सूल तैयार किया गया है, जैसे आयरन हो गया, फोलिक एसिड हो गया, साइनोकोबालामिन हो गया, इसके साथ साथ जिंक सल्फेट मिला करके कैप्सूल तैयार किया गया है, जो आपके शरीर में बहुत ज़्यादा थकान अगर महसूस हो उसे भी सही कर देता है, भूख की कमी हो गई है उसे भी दूर कर देता है, शरीर कभी भी आपका गेन नहीं होता तो उतने समय इस कैप्सूल का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों चलिए जानते हैं इस कैप्सूल को लेने से क्या कोई साइड इफेक्ट होता है कि नहीं होता। दोस्तों ऐसे तो इस dexorange capsule को लेने से नॉर्मली सभी के अंदर कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। अगर इस कैप्सूल को लेने के बाद आपके शरीर में कोई भी बदलाव या चेंजिंग नजर आ रहा है तो उतने समय इस कैप्सूल को बंद कर दें। अगर आपके पेट में गैस बन रहा है या अपच की शिकायत आपको हो रही है या आपको खट्टी डकार आ रही है या आपका पेट खराब हो रहा है या आपको पलटी महसूस हो रहा है या आपको खुजली हो रहा है या दाने निकल रहे हैं, अगर किसी भी तरह का एलर्जी महसूस हो रहा है इस कैप्सूल को लेने के बाद उतने समय इस कैप्सूल को आप बंद करके नज़दीकी डॉक्टर से कंसल्ट कर ले, सलाह ले लें। दोस्तों चलिए जानते हैं dexorange capsule जो है किस कंपनी द्वारा बनाए गए।
इसका प्राइस क्या है, यह कितने कैप्सूल का एक बॉक्स आता है। दोस्तों यह dexorange capsule जो है यह Franco Indian pharmaceutical PVT limited द्वारा बनाया गया है, जो आप किसी भी रजिस्टर्ड मेडिकल स्टोर पर इसे आप dexorange नाम बता करके 30 कैप्सूल का एक बॉक्स आता है, जो लगभग आप यह कैप्सूल जो है एक सौ सत्तर रुपये लेकर के अपने शरीर में अगर आपको बहुत ज़्यादा आयरन फोलिक एसिड की कमी हो गई है तो उतने समय इस कैप्सूल को लेकर के आप उसे आप पूरा कर सकते हैं। और अगर आपके शरीर में बहुत ज़्यादा थकान आलस महसूस हो रहा है तो उसे भी आप सही कर सकते हैं। दोस्तों ध्यान रहे, कोई भी दवा लेने से पहले एक बार नज़दीकी डॉक्टर से कंसल्ट करें, सलाह ले ले, उसके बाद ही कोई दवा का प्रयोग करें। कोई भी दवा आप अपने मन से प्रयोग ना करें। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो Dr Mani चैनल को फॉलो शेयर सब्सक्राइब करते रहें ताकि आपके बीच में और भी अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहें। देर ना करते वीडियो को हम विराम देते हैं। जय हिंद, जय भारत।